नमस्ते, सदा बहार यानि की जहां हमेशा बहार रहती हो, ऐसा होता है या बिंका का पौधा, जिसमें की सालों भर फूल आते रहते हैं सर्दियों में बिंका के पौधे फूल थोड़े कम हो जाते हैं, पर गर्मियों के आते हैं फूलों की बहार आ जाती है आज मैं आपको बताऊंगी कि कैसे इस खुबसुरत पौधे को कटिंग्स और बीज से लगा कर सालों साल अपने गार्डेन में रख सकते हैं अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो इसे सब्सक्राइब और लाइक करें और वेल आइकन बटन भी साथ में दबाएं देखिए मेरा बिंगा का कलेक्शन है इसमें कुछ देशी है और बाकी सारे हाइब्रीड है देशी दो तीन कलर में आते हैं ये परपल कलर का एक मेरे पास है और एक वाइट कलर का नीचे ग्राउंड में लगा हुआ है हाइब्रीड में बहुत सारे कलर आते हैं मैं हमेशा ही नए नए कलर लाकर अपने गार्डेन में एड करते रहती हूं ये सारे पौधे मेरे पास आठ शाल से हैं जिने मैं कटिंग से हमेशा नए प्लांट त्यार कर लेती हूं इनके बीज भी बड़ी आसानी से लग जाते ह हैं इनके बीज पौधे पर बनते ही रहते हैं जिने मैं तोड़ तोड़कर पौट में ढलती रहती हूं देखिए सारे पौधे मैंने सीड से होग Ainem यह सारे सीड मैंने पॉट में डाल दिये थे जिनसे पॉधे त्यार हो गया अब तो इन पर कलियां भी बनने लगी है और जल्दी इन में फ्लावर्स आ जाएंगे आज मैं अपने सारे विंका की कटिंग लगाऊंगी इस तरह से विंका की कटिंग को निकाल ले नीचे से छवा साथ पतियां रिमूब कर दें टिप पर फूल हैं तो उन्हें भी रिमूब कर दें यह देशी वाले बिंका की भी कटिंग मैंने एक लगा कर रखे हुए हैं यह डायविटीज को कंट्रोल करता है और सुबह सुबह खाली पेट इसके दो-तीन पतियां खाने से डायविटीज वालों को बहुत फैदा होता है इसके फूल और पत्तों का यूज बालों की ग्रो को हटाने में होता है हाई ब्लड प्रेशर वाले और आख की बीमारी में भी इसका इस्तिमाल करते हैं आज कल इसका इस्तिमाल कैंसर ट्रीट्मेंट में भी किया जाता है बिंका की कटिंग मैं पूरे साल लगाते रहती हूं इस पॉर्ट में मैंने रीवर सैंड में कुछ लगा कर रखे हूए हैं जो कि बहुत अच्छे से त्यार हो चुके हैं अब मैं कुछ कटिंग लगाऊंगी इस पॉर्ट में इस पॉर्ट में मैंने पेन की सहायता से होल कर लिया है इस तरह से होल बना लिये हैं अब इनमें मैं कटिंग डालने वाली हूं यह कटिंग मैंने टिप के उपर से लिए थे टिप बाले कटिंग ज्यादा अच्छे से चलते और इस तरह से इतने हेल्दी ब्रांच लें बहुत सौफ्ट ब्रांच भी ना लें और बहुत ज्यादा हार ब्रांच भी न ले इस तरह के ब्रांच बहुत सही रहते हैं लगाने के लिए इस तरह से मैं इन है लगा दूँगी कि फ्लावर में बाद में रिमूव कर दूँगी अभी मैं आपको कटिंग लगा कर दिखाती हूँ कि इनकी कटिंग लगाना बहुत आसान है इन में किसी हार्मून लगाने की कोई खास जरूरत नहीं होती है बड़े आसानी से जड़ निकाल लेते हैं मैं रिवर सेंड में हमेशा कटिंग्स लगाती हूं इसमें इनके जड़ बड़े आराम से निकलते हैं ये नदी की रेतिली मिट्टी होती है जिसमें की दाने काफी महीन होते हैं मोटे दाने नहीं होते हैं बालू के इस तरह से मैंने मैंने आपको दिखाने के लिए इतने कटिंग्स त्यार किये थे अभी मैं इसमें और भी कटिंग्स डालने वाली हूं इस तरह से लगा ले और किसी छायादार जगह पर रख दें एक महिने में इनके रूट्स त्यार हो जाएंगे तब मैं इनको निकाल कर बड़े पॉर्ट में सिफ्ट कर दोंगी देखिए इसमें मैंने कुछ समय पहले ही कुछ कटिंग्स डाले थे यह रिवर सैंड में ही लगे हुए हैं यह आज मैं निकाल कर आपको दिखाती हूं इसमें फ्लावर्स भी आ गए हैं महुत अच्छे से यह त्यार हो चुके हैं यह प्लांट इनके रूट्स मैं आपको आज निकाल कर दिखाती हूं बहुत अच्छे से इनके फ्लावर्स भी आ गए हैं और ब्रांचेज भी एक दो निकल कर त्यार हो गए हैं रूट्स भी देखी इनके कितने ही छिल्धी हैं यह देखिए यह एक कटिंग है और यह कटिंग में और दिखाती हूं यह देखिए यह कटिंग से इनके रूट देखिए कितने हेल्दी हैं अब ये एक रेड़ वाला देखिए ये पूरी तरह से अच्छे से त्यार हो गया है अब मैं इन्हें बड़े पॉट में शिफ्ट कर दूँगी मैं साल भर इसी तरह से अपने बिंका के कटिंग्स निकाल कर नए पॉधे त्यार करते रहती हूँ इस तरह से मेरे गार्डेन में बिंका पूरी साल बने रहते हैं ये कभी भी मेरे गार्डेन में खत्म नहीं होते हैं मैंने आठ साल पहले इन पौधों को नर्शेरी से लाया थे तब से मैंने फिर से इन्हें दुबारा नहीं खरीदे हैं बीच से या फिर कटिंग से इस तरह से मैं इन्हें रिपीट करती रहती हूं आपको मेरा आज का वीडियो कैसा लगा बताईएगा फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए आप सभी खुश रहें सौस्त रहें नमस्ते